हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ मेरी मॉर्निंग की चाय बन गई है और मैंने थोड़ा सा चिप्स भी निकाल लिया है चाय के साथ सबको खाने के लिए। तो अभी सब चाय और चिप्स खाएँगे, उसके बाद हम नाश्ता बनाएँगे। तो नाश्ते में आज मैंने बनाया है माइक्रोनी। तो मेरा नाश्ता बन के रेडी हो गया है और ठंडी का मौसम बहुत ही ज़ोर शोर से हो रहा है। बहुत मतलब ठंडी मेरे यहाँ बहुत तेज़, मेरे यहाँ क्या राजधानी लखनऊ में तो बहुत ही तेज़ पड़ रही है। और ये वहाँ से बैठे हैं, दिखा रहे हैं उंगली से कि मम्मी मुझे दो, मुझे भी खाना है। और ये देखिए कैसे खा रहे हैं। एक हाथ से चम्मच से उठाते हैं और दूसरे हाथ से पकड़ के मुँह में डालते हैं। मतलब इतना सावधानी के साथ खाते हैं कि गिर ना जाए इधर उधर कहीं। तो हमने सोचा आप लोगों को भी दिखा दें इनका खाने का तरीका। तो प्लीज़ फ्रेंड, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी सी है। प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और अभी सबने चाय नाश्ता कर लिया है और मैं कर रही हूँ लंच की तैयारी, क्योंकि मेरे हस्बैंड को जाना है ऑफिस तो उनके लिए लंच बनाना है। तो हमने कुकर में रखा था आलू उबलने के लिए और आलू मेरा उबल गया है और मैं इसे निकाल लूँगी और निकाल के फिर इसको मैं छीलूँगी। छील के मैं बनाऊँगी सादी सी आलू की सब्ज़ी और रोटी। तो चलिए मैं कर लेती हूँ फटाफट अपना काम और आप लोग बताइएगा आप लोग कैसे हैं और आप लोग जैसे मेरा साथ दे रहे हैं प्लीज़ ऐसे ही आगे भी दीजिएगा। और आप लोगों का दिल से धन्यवाद कि आप लोगों ने मेरा इतना अच्छा साथ दिया। और प्लीज़ जो लोग नए हों तो अनसब्सक्राइब मत कीजिएगा प्लीज़ फ्रेंड, और साथ दीजिएगा, हम भी आपका साथ देंगे, आप भी दीजिएगा, क्योंकि एक दूसरे के साथ के ही सहारे हम लोग आगे चलेंगे। तो अभी मेरा आलू उबल चुका है, मैंने सोचा लाओ पहले आटा गूँथ के रख लेते हैं, उसके बाद फिर आलू छीलेंगे। तो फटाफट मैं आटा को लगा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आलू छील लूँगी। सुबह सुबह तो वैसे भी इतना सारा काम हो जाता है, जल्दी जल्दी झटपट करो जिससे कि फटा से रेडी हो जाए लंच उनका, नहीं तो उनके ऑफिस जाने की तैयारी होने लगती है। और बच्चे भी दो दो हैं घर में छोटे छोटे, तो उनका भी कुछ ना कुछ लगा रहता है, बीच बीच में उनकी भी कोई एक ना एक फरमाइश होती रहती है।
जिन लोगों के घर में छोटे बच्चे होंगे सबको पता होगा कि कितना सारा काम होता है। और इसे भी सुबह दस ग्यारह बजे तक सारा काम फिनिश हो जाता है। ज़्यादा काम तो यही सात से नौ के बीच में रहता है। तो भी मैंने आलू छील लेती हूँ, उसके बाद फिर बनाऊँगी सब्ज़ी। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा। और नए लोग जो हैं प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करिएगा फ्रेंड्स। ना पूरा फुल वॉच कर पाओ तो दो तीन मिनट ज़रूर देख ले लीजिए। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज मेरी तबीयत है कुछ डाउन, इसलिए वॉइस ओवर करते समय मैं थोड़ा धीरे ही बोल रही हूँ, ज़्यादा मुझसे बोला नहीं जा रहा है, थोड़ा सर में दर्द हो रहा है, तो इसीलिए हम अभी लेटे ही हैं। वीडियो मेरी कल की है और वॉइस ओवर हम आज कर रहे हैं। तो अभी मैंने जीरा और हरी मिर्च का तड़का लगा के आलू को छौंक दिया है और मेरी रोटी भी बन के रेडी हो गई है। और अभी मैं इसको थोड़ा ढक दूँगी थोड़ी देर के लिए। तो अभी मेरी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। आप ऐसे भी ये आलू चाय के साथ भी गर्मा गर्म खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो टिफ़िन में ले जाने के लिए ऐसे ही आप सूखी आलू बनाएँगे तो वो भी अच्छा लगेगा। चाहे पूड़ी, पराठा, रोटी किसी के साथ भी खाइए, अच्छी लगती है। तो चलिए अब हम टिफ़िन तैयार कर देते हैं उनका। तो आज की वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और अगले वीडियो के लिए करिए थोड़ा सा इंतज़ार, फिर मिलेंगे कल। और अब कहते हैं आप लोगों से बाय बाय और कर लेते हैं हम इनकी टिफ़िन की तैयारी। तो मैंने रोटी में घी लगा दिया है, रख दिया है और अब मैं टिफ़िन दे दूँगी इनका। तो प्लीज़ फ्रेंड, जैसे आज तक साथ देते हैं आगे भी दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।